नमस्कार दोस्तों स्वागा था आपके अपने एक्टिव चैनल सन्विक क्लासेज में हम लोग प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ का एलपी टेकनिशन के प्रेक्टिस सेट देखेंगे जिसमें दिया हुआ 75 प्रस्णों को फूल डिटेल सोलूसन करेंगे और यह सकेंड लास्ट प्रेक्टिस सेट है इस बुक का यह सूरू करते हैं पहले प्रस्ण से पहला प्रस्ण है कि किसी बस्तु को एक 15 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तर लेंस के मुखे अच पर 40 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है लेंस द्वारा उत्पन आवर्धन होगा और प्रतिविम होगा तो उत्तर लेंस में क्या होता है कि यू जो होता है निगेटिव होता है एफ जो होता है पोजेटिव होता है बी बराबर निगेटिव होता है जब अवासी प्रतिविम होता है अब लेंस सुत्र से आइए निकालते है 1 y B – 1 y U बराबर 1 y F होता है 1 y B बराबर 1 y F plus 1 y U हो गया अब 1 y F कमान कितना है दे देते हैं इसका 15 है और यू का क्या है 40 है जब इस एक वप की जागा है तो 8 मैंने 3 वटा 120 आ जाएगा तो भी ब्रावर हमारे पास कितना आ जाएगा 120 ब्टा 5 यानि 24 M ब्रावर आवरदहन क्या होता है BYU B कितना दिया हुआ है भी हमारे पास आ गया 24 U ब्रावर कितना है 40, answer जो हमारे पास آजएगा 0.6 जीरो दसमलब 6 यानि आवर्धन का जो मान है एक से कम होगा आवर्धन का मान धनात्मक है अतब परत्वीम उल्टा बस्तविक एवं छोटा बनेगा अंसर जो हमारे पास निकल के आजाएगा वह जाएगा अगला प्रस्न है कि एक बल्ग पर 220 वोल्ट 100 बाट लिखा है जब इसे 55 वोल्ट के सुरोत से जोड़ा जाता है तो इसके द्वारा ब्याई सक्ति क्या होगा तो सबसे पहले आर निकालना है क्योंकि भी एसक्वाइर बटा पी होता है अब भी कितना 220 वोल्ट लिखा हुआ है 220 गुना 220 अब पावर कितना लिखा हुआ है थी सक्ति तो 100 बाट यह हो जाएगा 100 बाट अब इससे निकल जाएगा आर कितना तो 484 ओम का बल्व है आब कहा 110 मतलब 55 वोल्ट से जोड़ा जाता है तब क्या होगा तो पी बरबर हो जाएगा भी एसक्वाइर बटा आर तो भी कितना है 55 से जोड़ा गया है तो 55 गुना 55 बटा आर कितना निकाले थे 484 क्योंकि रेटिंग वही दिया हुआ है तो हमारे पास आ जाएगा कितना 6.25 बाट कोनों का योगभल 2700 डिगरी है सम बहुच के सभी अंता कोनों का योगभल क्या होता है यह होता है एन माइनस 2 इंटू 180 अब यह कितना दिया हुआ है तो यह 2700 डिगरी दिया हुआ है तो एन माइनस 2 बरबर हो जाएगा 2700 बटा 180 बरबर कितना हो जाएगा 15 बरबर कितना हो 14 11 8 7 8 9 12 4 और 6 की माधिका ग्याद कीजिए तो सबसे पहले इसे क्या कीजिए आरोही करम में सजा दीजिए तो आरोही करम में अगर हम इसे सजाते हैं तो यह हमारे पास आजाएगा क्या तो चार चार छे साथ आठ आठ इसके बाद नाओ 11 12 और 14 अब प्रेशनों की संख्या या वर वर कितना है जब इसे कोंट करेंगे तो यह दस है यानि शाम संख्या है तो सम्संख्या का मध का क्या होता है एन वाई टूवा और कौन होता है एन वाई टूपलस बनवा जो पद है उ तक और यह ज़ा है कि एक ब्यक्ति ने कहा तस्वीर की इसारा करते हुए ने कहा तस्वीर की इसारा करते हुए कि इसके रमेश की मा के इकलोती संतान, मा का इकलोती संतान तो कौन हो जाएगा, रमेश खुद हो जाएगा, और इकलोती संतान का ये बेटा है, यानि है पस्ट है कि रमेश जो है तस्वीर वाले बेटी का पीता है, अंसर जो हो जाएगा C, उस बिकल्ब का चैन करें जो तीसरे सब्द में उसी परकार संबंदित है जिस परकार दूसरा सब्द पहले से है पत्र लिफाफा खंजर अंसर हो जाएगा C मयान दूद का जो संबंद डेरी से है वही संबंद ब्रेड का है तो इसका सही जबाब हो जाएगा अप्शन C बेकरी से अगला प्रस्ण है अस्टेलिया गया हो जाएगा अगला है किसी पिंड का भार 40 न्यूटन है तो पिर्थिवी द्वारा पिंड को अपनी और अकर्सित करने वाला बल कमान क्या हो जाएगा तो किसी पिंड का भार अगर 40 N है तो पिर्थीवी द्वारा पिंड को अपने और अकर्सित करने बल कमान वी 40 N होगा न्यूटन के गती के तिर्थे नियम के नुसर किरिया एक्वल टू परतिकिरिया है किरिया परतिकिरिया के बरावर होता है लेकिन यह बिपरी दिशा में हो मैं दो भिन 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 बस्तों पर कार्ज करता है तो अंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा C एक बेलन के अधार का ब्यास 3 cm है और इसकी उचाई 14 cm है बेलन का आईतन ग्याद कीजिए तो बेलन के आईतन बरावर होता है पाई आर स्कॉयर यानि बाइस बटा साथ अगुना तीन बटा दूर रेडियस निकाल लिए अगुना स्कॉयर अगुना चोधा हो गया यविसे स्वर्व करेंगे तो हमारे पास आएगा 99 cm के होल क्यूँ अंसर हो जाएगा उप्शन A प्रेचनों इतना का समांतर माध ज्याद कीजिए समांतर माध बरावर जो होता है प्रेचनों का योग होता है सबको योग कीजिएगा अब अटा संख्या है यानि एवरेज हमें निकाल देना है तो सभी का योग करने पर जो आता है कितना आएगा 630 आएगा अब कितने संख्या है इसमें दिया हुआ तो 9 है अंसर हमारे पास आजाएगा 70 अप्शन A सही हो जाएगा यदि किसी निश्चित कूट भासा में रैट को 40 चा को 33 काते हैं रिटर्न को क्या कहेंगे यहाँ परती है कचर के स्थानियां कितमान को आपस में योग करके उसमें एक जोड कर कोड किया गया है जिसे देख लिजे आर का होता है ठारा एक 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 टी का बीस यह हो गया कितना यह हो गया 49 और 49 में से एक जोड के यह 40 कोड किया गया है उसी तरह अगर हम रिटर्न को देखेंगे तो अठारा प्लस पांच प्लस बीस प्लस एकीस प्लस अठारा प्लस चौदा अब प्लस एक लगस में जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा संतान में अंसर हो जाएगा ओप्शन A सरांग पस्चिम की तरफ देख रहा है इधर देख रहा है पस्चिम की तरफ देख रहा है वह 135 डिगरी दशना बर्थ और फिर 45 डिगरी बामा बर्थ की तरफ घूम जाता है अब वह किस दिशा की तरफ देख रहा है तो 135 डच्छना बर्थ माइनस 45 डगरी बावा बर्थ बरबर 90 डच्छना बर्थ दिसा में घूम रहा है अंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो कौन होगा तो अमसन D उत्तर की हो यानि अगर इस तरह के अगर हम देखते हैं कि इधर यह पस्चिम है यह पूरव है यह उत्तर है और यह क्या है दच्छिन है तो पहले 135 डगरी घूम रहा है कितना 135 डगरी घूम रहा है उसके बाद क्या कर रहा है कि दच्छिना बर्थ में 45 डगरी घूम तो अब ये उतर की तरफ होगा अंसर होगा D कूट भास हमें इस तरह को इतना के रूप में लिखा जाता है तो मीट के लिए कोड क्या होगा तो आईए देखते हैं अगर भी का जो होता है वो कितना होगा तो भी का 22 होता है और उसका अगर हम अच्छर दो को यहां लिख देते हैं और ई का क्या होता है पांच होता है उसका जो हम लिख देंगे डिरेक्ट पांच ही आई का क्या होता है नव होता है ये भी हम नव लिख देते हैं और एल का क्या होता है एल का 12 होता है सोता है इसका अंतिम अंक लिखते है इस तरह कि ये कोड़ गया है उसी तरह का करा दोंर अगर टीलिका जीरोह तो यह होगा 35ud अन्सर हमारे पास आ speculator और इसका प्रिषकार रनवीर कपूर फिल्म एनिमल ने जीटा है कोई परकास किरन किसी काच के प्रिज्म के एक अफवर्तक प्रिष्ट AB पर आपतित होती है और N अफवर्तक प्रिष्ट AC से बाहर निकलती है निम्न कतनों पर विचार किजिए और बताइए कि कौन सा कतन सही है प्रिष्ट A.B. पर अफवर्तन कौन? सुएथ परकास के विभिन रंगों के लिए समान होता है प्रिष्ट A.C. पर अफवर्तन कौन? विभिन रंगों के लिए भिन होता है अंसर जो हमारे पास हो जाएगा बी केवल दो सही है नेक्स्ट है किसी परिकर्मा करते हुए उपगरह से एक छोटा सा भाग प्रिथक होता है तब यह भाग अंसर हो जाएगा अब संसी उपगरह की भाती ही समान कच्छा में घुमता रहता है एक दुकंदार के पास निम्नियोजन आये है पंदरा परसेंट और विश परसेंट की दो करमागत छूर्ट है अगर पंदरा थी की दो करमागत छूर्ट देखा जाए तो कितना हो जाएगा तो पंदरा गुना प्लाबीस अब बटा सौ परेवर यह बतीस परसेंट के बराबर होगा पांच खरीदे और चार मुफ्त पाए तो इसमें जो अगर हम छूट देखते हैं तो चार बटन नौ गुना सव रवर कितना होगा 44 दिसनलग 44 परसेंट यानि कौन सा फाइदा हो जाएगा तो परतियक योजना में एकल छूट करम सा पूछ रहा है तो यह हो जाएगा ए कभी खरीदे चार मुफ्त पाएं लेकिन यहां पर दोनों को परसेंटेज पूछ रहा है एक करने होगा 32 परसेंट चुट है दूसरे में 44 दसलों चार चार परसेंट नेक्स्ट है एक ब्यक्ति ने क्रम सा दो में तीन सेव और एक परतियक किस्म की सेव समान संख्या में खरीदे और फिर सभी सेव को एक परतियसव के दर से बेचा तो उससे प्रतियसे लाब घ्याद कीजिए तो माना की परतियक किस्मों की सेव की संख्या कितनी हो गई तीन हो गई, क्रायमूल कितना हुआ, दो गुना एक, चोरी, दो पलस एक, गुना तीन, यानि कितना हुआ, पांच रुपया, बिक्रायमूल कितना हुआ, बिक्रायमूल हुआ, एक गुना छे वरवर छे, तो ला परसेंट वरवर क्या हो गया, छे माइनस पांस बटा पांच, अगुना 100 परवर कितना हो गया 20% अंसर हो गया कितना तो हो गया 20% यहां करा कि परती किस्म के सेव समान संख्या खार दे यानि यहां जो है वह तीन-तीन सेव खरदा एक तीन सेव कितने में था दो रुपया में खरदा एक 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 रुपया में खरदा तो यही हमारा पांस रुपया आया था अब बेचा कितना एक रुपया पड़ती सेव किदर से तो कितना बिक्रे में छे रुपया बिक्री हु मुख संसादन के रूप में मुबाइल फोन या अनिलेक्टोनिक उपकरनों का परियोग करना सुरू कर दिया है। परिनाम सुरूप अध्यान समागरी के रूप में परियोग की जाने बाले पुस्तकों के उपयोग में भारी गिरावश हुई है। निसकर्स क्या है? पुस्तक पढ़ने के तरीके खोजे जाने चाहिए इसका सही अनसर हो जाएगा एक प्रियोग करके हमें बताना है क्या मतलब निकलेगा है तो इसका जो अनसर हो जाएगा और या-जीरी प्रस्न है। का अंसर B हो जाएगा, दियो हेच चित्र के अनुसार, पासे के परतियक प्रिष्ट, जो है, पर 6 अच्छर है, यहां पर जो जे क्या पोजिट है वो कौन है आई है अंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा तो वो हो जाएगा सी आई होगा और पासे काफी अच्छा वीडियो सन्विक मैथ पे लोड किया गया है आप जाकर एक बार देख सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है हाली में जनबरी दोहजात चोबिस में किसके द्वारा बिहार के मुखमंत्री पद को सपत दिलाया गया है और इसका सई अंसर हो जाएगा और संडी राजेंद्र विस्वनात अरलेकर के द्वारा क्योंकि ये बिहार के जो है वह राजपाल है राजपाल जो है क्या करते हैं मुखमंत्री के सपत दिलाते हैं बिहार की नई सरकार में विजय कुमार सिन्हा और सम्रार चोधरी मंत्री के रुप में सपत लिए हैं और नितिस कुमार नोवी वार बिहार के मुखमंत्री पद की सपत लिए हैं अगला है माध्यमों एक दू और तीन के वर्थनांग हैं एक दसलम तीन एक दसलम तीन आठ और एक दसलम चार चार यदि माध्यमों में परकास की चाल भीवन भीटू और भीत्री है तुनके बीच निम्न में से कौन सा संबन जो है वो सही है तो अंसर हो जाएगा डी भीवन ग्रेटर दन भीटू ग्रेटर दन भीत्री मियू बराबर जो हमारे पास होता है निर्बात में परकास की चाल बटा माध्यम में परकास की चाल माध्यम क्या परतनाक जितना अधिक होगा माध्यम में परकास की चाल उतनी ही कम होगी अगला है एक उत्तर लेंस और एक अप्तर लेंस आपको दिया गया है जिसकी सक्तिय गया थै किस लें सब्सक्राइब भर तो उन में पर की। तो आएद निकालतें तेन करमागत बिसम संख्याओं का X-2, X और X-2 होगा और इसे जोड़ दीजिए X-2 पलस X पलस X पलस 2 वरबर कितना है 309 है 3X वरबर हो जाएगा कितना 309 X वरबर हो जाएगा कितना 103 तो अंसर हमारे पास जो आ जाएगा सबसे बड़ी संख्या 103 पलस 2 कर दीजे 105 हो जाएगा इतना इतना और इतना इतना कमान क्यात करें तो सीधे इसमें से जोड़ दीजेगा अंसर जो हमारा आ जाएगा वो हो जाएगा कौन सा? B हो जाएगा A B का बेटा है A जो है वो क्या है? वो B का बेटा है जो की C का इकलोटा बेटा है C का क्या है? इकलोटा बेटा है D C का पती है D जो है वो क्या है? C का पती है तो D का A से क्या संबन है? तो D का A से क्या संबन है? तो ये सिम्पल सी हो जाएगा दादा अंसर हो जाएगा आपसर A कथा नेवाम धारनाएं के प्रस्न है है, पिछले बर्स में पूने विस्वीजल्यालाय ने च्छात्रों के बेहतर भविस केले कई बेवसाइक पठिकरम आरम किये, धारनाएं, पूने विस्वीजल्यार्थी के लेकर सचेत है, अन्सर हो जाएगा दी, धारना, ए, और बी दो अंसर हो जाएगा D आराम किस निउरो टेखनोलोजी कंपणी के बग्यान को और इंजिनियरों द्वारा पहली बार इंसानी दिमाग में ब्रेंचिप को लगाया गया है इसका सही अंसर हो जाएगा आप्शन A, Neuralink Neuralink के बग्यान को और इंजिनियरों द्वारा पहली बार इंसानी दिमाग में ब्रेन चिप को लगाया गया है एलन मास्क ने पहले Neuralink उत्पाद का नाम टेली पेथी रखा है अगला प्राशन है कि 12 cm फोकस दूरी बाले अबतल दरपन के सामने एक 4.0 cm लंबी बस तु कहां रखी जाए कि उसका 1.0 cm लंबा पठती बीम बने तो M बराबर जो हो जाएगा माइनस माइनस 1 बटा माइनस 4 बराबर हो जाएगा हमारे पाद 0.0 माइनस में 25 हो जाएगा क्या हो जाएगा माइनस 0.25 अबतल दरपन में जो होता है U बराबर निगेटिव होता है एफ भी जो होता है वो क्या होता है निगेटिव होता है तो आज ये फर्म लगा देते हैं माइनस 0.25 गुना माइनस 12 माइनस 0.25 यू बरबर क्या हो जाएगा माइनस 12 है इसे जब सोल्म किजेगा तो 0.25 यू बरबर होगा पलस 3 पलस 12 यानि 15 यू बरबर हो जाएगा 15 बटा 0 दो पाच यानि 60 सेंटी मीटर अंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा सी अबतल दर्पन अनंत से आतिव परकास किरने को एक बिंदू पर लाने की छमता रखता है इसलिए इसका उपियोग सोलर कूकर में हम लोग करते हैं अबतल दर्पन के अबर्धन छमता धनात्म खोने पर परतिवीम अभासी तथा रिनात्म खोने पर परतिवीम बस्तविक बनता है आपतल दर्पन का धासा हुआ भाग प्रवर्तक सता होता है नेक्स्ट है निम्रिक्ष में कौन सी एक संयोजन अभिकिरिया एडिसन रियक्षन है और इसका अंसर होगा एजेडेन सीओ जो है वह एडिशन रियक्षन है यदि ब्याज अर्ध बार्षिक रूप से चक्रविर्धी होता है तो असी हजार रुपया की रासी पर 12% की बार्षिक दर से एक बर्ष में प्राप्त होने बारे मिस्धन ग्याद कीजिए यानि कह रहा है कि चुकि ब्याज अर्ध बार्ष आजए गा मुलधन उप्साइब अच्छ्व गणावन प्लस दर केतना च्छे अबटा सौव के स्कॉायरबसी से सोल्व किजिए गा तो हमारे पास आजएगा नवासी हजार आट पासी अंसर जो हमारे पास आएगा कितना आ जाएगा वो हो जाएगा ओप्सर डिए अइक्स 84, 100 में 84, खत्म कर देता है और कितना बचाता है 8000 यानी 16% वरावर हमारे पास जो आया वो कितने के बरावर हो गया 8000 के बरावर हो गया 100% वरावर कितना हो जाएगा 8000 बटा 16 अगुना 100 वरावर हमारे पास आ جाएगा पच्चास हजार option C सही हो जाएगा निम्नांकित बे नारेक को ध्यान पुर्वक अध्यन करे और उसके अधार पर पूछे गए प्रशन का उत्तर दीजिए कि कितनी विवाहित लड़किया असना तक है लेकिन कामगार नहीं है अंसर जो हमारे पास हो जाएगा यह है आठ option A हो जाएगा अगले प्रशन कूट भासा के परियोग करके अंसर देना है इसका जो अंसर हो जाएगा वो हो जाएगा C कथन वम निसकर्स का प्रशन है आईए देखते हैं सभी जो कह रहा है कि गोरईया वो क्या है तो सभी गोरईया पच्छी है और उसके बाद कर रहा है कुछ पच्छी जो है वो क्या है वो जानबर है कुछ पच्छी जो हमारे पास है वो हो जाएगा क्या है वो जानबर है इस तरह बनेगा कुछ पच्छी जो है वो जानवर है सभी कुत्ते जो है वो जानवर है सभी कुत्ते जो है वो जानवर है यह कुत्ते हो जाएं और उपर वाला क्या हो जाएगा पच्छी और बीच वाला जो है वह है गोरईया अब आईए निकालते है निसकास में कुछ कुटे गुरईया है गलत है सभी जानवरों के पच्छी होने की संभाव ना है सही है कुछ जानवर गुरईया है ये गलत है अंसर जो हो जाएगा ओप्सन दी केवन निसकर सकेंड सत्य है हाली में भातिय सेना द्वारा सदा तंसीक नामक युद्ध अभ्यास किसके साथ पर्राम किया सदा तंसीक अंसर हो जाएगा ओप्सन सदा तंसीक आयोजन 29 जनवरी से 10 फरवरी 2024 तक राजस्थान में आयुजित किया गया था अधुनी कबर्ट सार्निक 118 तत्व में से प्राकृृतिक रूप से पाया जाने बले तत्व कितने है अंसर हो जाएगा ए कि 148 तत्व में से कृत्तन रूप से पाय जाने बले तत्व कितना है तो चौणी कबर्ट, सार्निक मोसले के नियम पर अधारित है निमलिखित योगिकों को और आयू पी ए सी पद्थि का नाम बताइए कि इसका क्या नाम हो सकता है। इसका जो अंसर हो जा जाएगा .. क्या हो जाएगा..? ये देम मेधे चांत हुआए इसमें से यह जूड़ जाता है, तो 16 में 8 जूड़ जाएगा, तो यह 24 और 24 में 2 जूड़ जाएगा, तो यह 26 हो जाएगा, और 26 प्रिशनों की संख्या कितने 26 है, जो कि सम संख्या है, तो माधिका बराबर जो हमारे पास होगा, माधिका बराबर होगा, n by 2 वा पद और n by 2 प험 हूं उसका जोगा टोणा करेगा उसका मिला जाएगा निसका फाल में क्लिए के सिर्कुर्ण कारी क्लिक पर रहे मुष्ग इसका जो अंसर हो जाएगा कौन सा डी है अब इसे शोलू किजिए अंसर हो जाएगा डी उस समुझ का चैन किजिए जिसके संख्याओं के वहीं संबन्द है जो नीचे दी गए समुझ्यों के संख्याओं के बीच में है 54, 24, 11, 143 का देखे किस तरह है चार गुना 4 पलस 2 करते है यनि चार गुना 6 हो जाएगा शितरह 11 गुना 11 पलस 2 करेंगे 11 गुना 13 प्रवर 143 अगर बिकल्फ हम A देखते है तो 2 अब 4 कितना हो जाएगा 18 अठारा है तो अंसर हमारे पास हो जाएगा और निमिलिखत अच्छुर और संख्या सिंख्ला के अधार पर पूछे क्या प्रश्ण का उत्तर दीजिए वाइय से दाय उक्त स्रिंखला में इसे कितने अच्छर है जिनके ठीक पहले एक अच्छर है और ठीक बाद एक संख्या भी है यहां पर अगर हम देखा जाए तो कौन सा हो जाएगा यह हो जाएगा एक यह हो जाएगा दूसरा कौन सा हो जाएगा वो हो जाएगा आर बाई क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा CT 7 हो जाएगा R by 3 S A 4 हो जाएगा और 1 होगा कौन सा तो वो होगा T by 7 हो जाएगा हमारे पास अंसर आ जाएगा Option D 4 हो जाएगा अगला प्रस्न एक हाली में समचारों में देखा गया देहिंग पठखाई राष्टय उधान कहां इस्तित है और इसका सही अंसर हो जाएगा Option A असम में इस्तित है Next प्रस्न है कि निमलीखित में से कौन सा कथन सत है बताना है कि निमलीखित में से कौन सा कथन सत है तो सोडियम कारवोनेट का तो अंसर हो जाएगा option A क्या होता है जब sodium chloride के billion में silver nitrate का billion मिलाया जाता है और इसका जो सही answer हो जाएगा option B silver chloride का एक सफेद अबच्छेप प्रेसीपिटेट बनता है अंसर हमारे पास हो जाएगा वह जाएगा बी आए एक्षंद डेखते है एने यादि A का 60% B का एक दसनल दूस बरबर C का दो बटा 5 है तो A अनुपाद B अनुपाद C क्या होगा A गुना 60 बटा 100 बरबर B गुना 1 दसनल दो बरबर C गुना 2 बटा 5 हो जाएगा 3 A बटा 5 बरबर 6 B बटा 5 बरबर 2 C बरबर 5 होगा यानि 3 A बरबर 6 B बरबर 2 C A अनुपाद B अनुपाद C बरबर होगा 6 गुना 2 अनुपाद 3 गुना 2 अनुपाद जो होगा हमारे पास होगा कितना दो गुणा तीन अनुपात तीन गुणा छे हो जाएगा हमारे पास जब क्याएगा कितना छे गुणा दो अनुपात तीन गुणा दो अनुपात होगा कहां पर तीन गुणा छे यानि दो अनुपात एक अनुपात तीन होगा अंसर जो हमारे पास आएगा वो समय बराबर हमारे पास हो जाएगा ब्याज गुना सो बटम मुलधन कितना है चौशट सो अगुना दर कितना अच्छे अंसर हो जाएगा दो बर्स जब इसे काट पीट किजिएगा दो बर्स हो जाएगा सब्सक्राइब किया है तो नो जाना चाहिए तो पहले के अंतिम घटकों को कुटबद किया जाना चाहिए यहांपर दिया है इसका कूट करना है तो यह कौन सा सर्ठ जो है कर रहा है तो सर्ट 1 पूरा कर रहा है अगर इसे हम देखते हैं यह vtb दो के जगह पर c और डॉलर के रहा है 100 हमारे पास होगा फर norms नेक्स प्रस्ट ने दिये गए समिकरण में किन दो संख्याओं के स्थान पर प्रस पर बदल देने पर समिकरण संतुलित हो जाएगा इसका जो सही अंसर हो जाएगा ओप्सन ए नो और तेरा को मुस्लिम लिग ने किस दिन को सिधी करवाही दिवस डिरेक्ट एक संडे के लिए था दिया हुआ हाइड्रोकारवन जो है उसका नाम क्या है और इसका अंसर हो जाएगा बी पेंटेन क्या नाम है पेंटेन है निमलिखित में से कौन सा कथन बस्पिकरण पर अधरता का पढ़ने बाला प्रभाव के संबद में गलत है अंसर हो जाएगा बी अधरता इदर को बढ़ाता है और कभी जो है घटाता है चक्रवर्ती बामन किलोमीटर पर घंटा की चाल से कार चला रहा है उसे 364 किलोमीटर की दूरी तैक करने में कितना समय लगेगा 364 बठा बामन कर देजिए अंसर आजाएगा 7 घंटे अंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मान लीजे कि एक्स बरबार 55 के पावर 100 प्लस 55 के पावर 101 प्लस 55 के पावर 102 है तो निमलिकित में कौन सिया वाल संख्या एक्स का गुननखन नहीं है यहाँ पर इससे सोल्व करते हैं 55 के पावर अगर हम सो कॉमन ले लेते हैं यहाँ पर हो जाएगा एक प्लस 55 प्लस 55 के क्या हो जाएगा यह स्कॉायर हो जाएगा जब इससे और सोल्व करेंगे तो 55 के पावर 100 गुना 381 हो जाएगा 55 के पावर 100 गुना 3 गुना 13 गुना 89 और थोड़ा तोड़ेंगे तो 55 के पावर 100 गुना 5 गुना 11 गुना 3 गुना 13 गुना 89 तो हमारे पास इसको 99 कर देते हैं एक पच्पन बाहर निकाल लेते हैं तो यह टूटेगा पांस गुनेगारा तो बिकलपों में अगर देख रहे हैं तो बागी सब तो मिल जा रहा है एकतर जो है एकस का गुनन खंड नहीं है तो अंसर हमारे पास हो जाएगा हो जाएगा सी काली मिटी का दूसरा नाम निमलिक्षित में से कौन सा है इसका सही जवाब हो जाएगा आप्षन बी स्वेञ जूटाई करने वाली मिटी काली मिटी का दूसरा नाम स्वही जुताई काने वाली मिटी है काली मिटी को कपासी मिटी, रेगुल मिटी, करेला मिटी और चार नोजम मिटी के नाम से भी जाना जाता है निमलिखित में से कवा के उधारन कौन है? अंसर हो जाएगा D सभी ट्रोड़स, टूल, पुकीनिया और इस्ट ये सभी जो है वो कवक है कवक पर जीबी एवा मिर्तप जीबी होते है बेसो प्रेशिन समबंदित है और इसका सही अंसर हो जागा A, मुत्र के सांदरन से बेसो प्रेशिन मुत्र के सांदरन से समबंदित है यह एंटिडियूरेटिक हार्मोन है एडियेच है यह हाइपो थैलमस से निसकरसित होता है जो रख में पहुचकर मुद्र के संद्रन में सहायता करता है इनमें कौन सा जैलम का एक घटक नहीं है और इसका सही अंसर होजागा आप संसी सहचर या साथी जो है कोशका जैलम का ए 48 ऑघ British इन दोनों संख्वाइओं का महत्यं स्वाबर तक 6 है तो यदि एक्स प्लस हुआ की संख्या कितनी होगी और माना कि संख्या कितना है वे वे से एक्स चता है कौन-कौन हो सक्ता है साथ एक हो सकता है, पॉस दिन हो सकता है, हमारे पास कितने बना, तो दो, दिये गए बिकलपों में असंगत को पचाने, यह देखते हैं, अंसर हो जाएगा, इगल जहपट्टा, इगल किसी बस्तु को पकड़ने के लिए जहपट्टा मारती है, जबकि अंस सभी को रहने की ज 26 करेंगे, तो 173 होगा, और इसमें से 28 करेंगे, यान 173 प्लस 28 करेंगे, तो 201 जो है, वही हमारा अंसर होगा, कैलसियम से भरपूर मिट्टी के लिए निमलिखित में कौन सा सब्द परियोग किया जाता है, अंसर हो जागा, ए, पेडो कल क्या है, पेडो कल मिट्टी में कैल कैलसियम की मातरा भरपूर पाई जाती है, लेटराइट मिट्टी में लोहा अलमुनियम और चूना की मातरा अधिक होती है, पेडो कल दो सब्दों का बना होता है, पेडो और कैल्सियम, बैक्टिरिया की पर जाती है, जो समुन्दरी जल की सता पर फैले, पेट्रोलियम लक्स का प्रभाव नहीं पड़ता है सिग्रेट पीना स्वास्त के लिए हानिकारक क्यों है अंसर हो जाएगा डी क्योंकि यह उपरी स्वसंद पत्थ में मवजूद पच्माव को नुक्सान पहुचा आता है टिटनेस नामक रोग निम नाम से भी जाना जाता है इसका अंसर ह से नजना उसकारा अंसर हो जाएगा जो एक दूसरे का मने साबने वैटने है अब 4 और 8 मित्र बैठे हुए ए एफ के सामने है अगर ए यहां पर बैठा हुआ है तो एफ जो है वो यहां पर बैठा हुआ होगा ए के दाएं दुसरा है ए जो हमारे पास कहा है वो यहां बैठा हुआ है और कह रहा है कि जी जो है सी और ए के बीच में बैठा हुआ है G जो है वो कहां बैठा हुआ है C और A के बीच में बैठा हुआ है H E के बाएं है तो कौन C के बाएं दुसरा है यहां पर अगर हम कौन बैठा होगा B या D होगा यहां क्या होगा D या B होगा उन्सर जो हमारे पास निकल के आजाएगा वह जाएगा B A है नियमनाच्छर समोह में कौन सा एक समोह का हिस्सा नहीं है और इसका अंसर हो जाएगा वह होगा B क्या हो जाएगा इसका अंसर हो जाएगा B F H आने सभी विखल्पों में एक एक स्वर है जबकि विखल्प B में केवल बैंजन है भारतिय समिधान का अनुछे 338 A किस्से सम्बंदित है सही अंसर होगा A अनुछे 338 A के अंतरगत सम्बैधानिक आयोग है और आस्टिय पिछला बार का आयोग अनुछे 338 B के अंतरगत बनाया गया है यह था ALP टेकनिसियन के प्रेटफार्म बुक में दिया हो प्रैक्टिसेट वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दियेगा धन्यवाद